Hey guys, good morning, मैं हूँ आपका host Vikram and most welcome करता हूँ हमारे this Earn with Vikram YouTube channel में So, इस वीडियो में हम आपके साथ share करने वाले हैं कि आपको RSGO में अपने utility wallet से mobile का recharge कैसे करना है So, let's start So, हम simple अपनी RSGO के application से login हो जाते है Login कर लेते हम अपनी ID को इसके जैसे नहीं कोई कंपनी हो So, next यहां पर आप आगे तो अभी आपके पास यह चार option आपको ओपर दखाई दे रहे हैं Dashboard, Add Money, Recharge and Money Transfer So, हम 3rd option को select करेंगे Recharge and Utility Bill Payment यहां पर हमने touch किया So, आपके सामने आपका wallet का balance आपको दिखाई दे रहा है So, यह सारे option आपके सामने अवेलवाल है So, हमने अपने मोबाइल प्रिपेड है, हम प्रिपेड सलग कर लेते हैं तो भी आपके समनी में live करके बताने वालों तो अब यहां पर देखिए सबसे पहले mobile number हम से मांगा जा रहा है तो mobile number जो mobile number आप recharge करना जाते हैं जिस number पर वो हम फिल कर देते हैं तो आपकी company हम select कर लेते हैं अब यह 0 को cut करके ध्यान देना जितनी amount डालनी है वह amount जितनी amount का आपको recharge करना है और एक चीज़ यहां पर धियान रखना है जब आप mobile number फिल कर रहे हो तो यहां पर प्लस 91 आपको select नहीं करना है डारेक्टली अपने 10 डिजर का number यहां पर फिल करना है तो detail फिल होगी है भी recharge पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने अभी देखिए recharge हो जाएगा यह देखिए successfully accepted within 5 seconds आपका recharge हो चुक है और अभी मेरे पास SMS आएगा मैं वह आपको भी दिखाऊंगा देखिए बालेट कट हो चुक है 72 रूपी अभी आपके सामने दिखाई दे रहे हैं तो अभी आपको मैं recharge history में जाकर दिखा रहा हूं कि recharge अपना हो देखिए मेरे पास SMS भी आ चुक है आपके सामने live आया देखिए तो मैं इसको open करके दिखा देता हूं यह देखिए recharge history और dispute तो recharge history पे मैं क्लिक करता हूं तो यह देखिए आप देख पा रहे हैं कि मेरे number पे recharge successfully हो चुक है date time सब कुछ mention है आपके सामने ही है तो और जितनी amount का मैंने डाला था वो यहां पे successful हो चुक है और by chance अगर आपके साथ ऐसा कोई problem आती है आपका recharge नहीं हो पाता है then आपको क्या करना है आपको 40 से 60 minute के बाद यानि probably एग घंडे के बाद आपको यहां पे dispute request पे आपको click करना है right तो देखिए यहां पर no record found को कि मेरा recharge हो चुक है अगर आपका नहीं recharge होगा तो यहां पर आपको दिखाई देगा तो फिर next आप like company को इसके बारे में बता सकते हो dispute लगा सकते हो और देन आपको इसके बारे में company की दर्से help नल जाएगी और आपका recharge successfully हो जाएगा देखिए हमने जाना कि आज कैसे recharge करते हैं तो अभी हम next video हमारी देखना ना बोलेंगो कि next video में आपके साथ share करने वाला हूं कि आपको money add कैसे करनी है utility wallet में money add कैसे की जाती है वो step by step आपको मैं live करके बताऊंगा so next video का wait करें और अभी के लिए मैं आपसे इजाज़ चाऊंगा और इस video का अपनी team पे साथ जरूर share करें so that उनको भी information पहुंचे और किसी भी हमारी leader को जो नया leader especially उनको कोई भी दिक्कत ना रिचार्ज करने में step by step मैंने आपको बताया as it is आपको वीडियो का लिंक उनको शेर कर देने that's it और चैनल उपर पहली बार रहे हैं तो चैनल को सब्क्राइब करके bell notification तुमाएं so that next मेरी latest वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे that's it thank you so much god bless you